नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का LEHAR CLASSES पर। सपने होंगे सच। सभी को good morning, good afternoon, good noon. दोस्तों देखिए, आज हम पढ़ने वाले हैं general awarness के अंदर जो प्राचीन वंश थे, राजवंश थे, उनसे संबंधित कुछ क्वेश्चन है और उनके साथ जो भी कुछ अच्छे क्वेश्चन थे उनका भी मिश्रित है। दोस्तों इनको हम एक एक करके सॉल्व करेंगे, एक एक करके समझेंगे। मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा कि राइट आंसर सबसे पहले कौन देता है। ये आपका एक मॉक टेस्ट है। अब general awarness का डेली मॉक टेस्ट चलेगा जिसके अंदर 30 क्वेश्चन या 50 क्वेश्चन, और अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहा तो हम 100 क्वेश्चन को भी शामिल करेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए आपको क्या दे रहा है, मैं आपको इसकी साइज बड़ी कर देता हूँ ताकि आपको आसानी से दिख सके। टेराकोटा क्या है, जो टेराकोटा है ये क्या है, ये क्वेश्चन हम पहले रिवाइज कर चुके हैं। देखते हैं किस किस को याद रहा। पानी में पकी हुई ईंट, तेल में पकी हुई ईंट, आग में पकी हुई ईंट और इनमें से कोई नहीं। ये टेराकोटा है, ये क्या है? तो दोस्तों देखिए यहाँ से आपको चार ऑप्शन दिख रहे हैं कि आग में पकी हुई ईंट, पानी में पकी हुई ईंट, तेल में पकी हुई ईंट और उनमें से कोई नहीं। यहाँ से दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आग में पकी हुई ईंट। जो आग में पकी हुई ईंट होती है उस ईंट को कहा जाता है टेराकोटा। क्या कहा जाएगा? टेराकोटा। आग में जो ईंट पकी हुई होती है उसे टेराकोटा कहा जाता है। टेराकोटा पद्धति द्वारा वो पकी हुई है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कहा गया? प्राचीन काल में भारत है वो कितने महाजनपदों या जनपदों में बंटा हुआ था? प्राचीन काल के अंदर जो भारत था वो कितने जनपदों में बंटा हुआ था, ये आपसे पूछा गया है। देखिए भाई आपको ऑप्शन दे रहा है बारह, तेरह, सोलह और सत्रह। इसमें से जो राइट आंसर है उसको फटाफट से आपको कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करना है कि प्राचीन काल में भारत है वो कितने महाजनपदों या जनपदों में बंटा हुआ था, जनपदों में बंटा हुआ था। तो यहाँ से दोस्तों देखिए राइट आंसर हो जाएगा सोलह। प्राचीन काल के अंदर भारत है वो सोलह जनपदों में बंटा हुआ था, जिसमें से आपने बहुत सारे पढ़े होंगे, मगध हो गया, अवध हो गया, मत्स्य जनपद हो गया, ठीक है। तो ऐसे थे, उनकी राजधानी आपको याद करनी है, इस पर भी हम कभी टॉपिक लेंगे। अगला है महावीर बचपन, महावीर के बचपन का नाम क्या था? जो महावीर थे उन महावीर के बचपन का नाम क्या था, ये आपसे पूछा गया। सिद्धार्थ, वर्धमान, नरेंद्र दास और कौटिल्य। दोस्तों नरेंद्र दास किसका था? विवेकानंद जी का, आप सबको पता है, ठीक है। जो विवेकानंद जी थे उनका नाम था बचपन का नरेंद्र दास, ठीक है। वर्धमान, यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा वो वर्धमान हो जाएगा। महावीर जी थे, महावीर जी के बचपन का नाम वर्धमान था। तो यहाँ से आपका जो बी ऑप्शन है वो एकदम राइट हो जाता है। जिस जिसने बी ऑप्शन दिया है बहुत ही अच्छे, बस प्रोग्रेस करते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। अब चलें अगर क्वेश्चन नंबर चार की तरफ, तो कहा गया कि जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल है, शामिल है, ठीक है। यहाँ पे कौन नहीं है ये करना है, ठीक है। थोड़ा सा इसमें मिस्टेक है कि जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल है। तो दोस्तों देखिए सम्यक दर्शन भी है, सम्यक ज्ञान भी है, सम्यक आचरण भी है, जबकि सम्यक बोध है वो नहीं है। तो यहाँ पे शामिल नहीं है था, ठीक है, शामिल नहीं है। क्वेश्चन ये है कि जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल कौन नहीं है? तो दोस्तों सम्यक शामिल है, ज्ञान शामिल है, आचरण शामिल है। जो सम्यक बोध है ये शामिल नहीं है। तो यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। क्वेश्चन प्रिंटिंग में मिस्टेक है, यहाँ पे नहीं था, ठीक है, शामिल कौन नहीं है। हाँ कोई बात नहीं, क्वेश्चन को राइट मानो कि शामिल है तो ये तीनों शामिल है, तो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा ए, बी और सी तीनों शामिल है। तो यहाँ पर डी में आपका उपरोक्त सभी होना चाहिए था, ठीक है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा, एशिया का ज्योतिपुंज किसे कहा जाता है? बिल्कुल अच्छा सवाल है, एशिया का ज्योतिपुंज किसे कहा जाता है?
लाइट ऑफ एशिया, एशिया का ज्योतिपुंज किसे कहा जाता है? महावीर, विवेकानंद, गौतम बुद्ध, महात्मा गांधी। दोस्तों यहाँ से पहले आंसर कौन देता है देखते हैं। सबसे पहले आंसर कौन देता है? एशिया का ज्योतिपुंज किसे कहा जाता है? महावीर, विवेकानंद, गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध को कहा जाता है एशिया का ज्योतिपुंज। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, एशिया का ज्योतिपुंज है वो गौतम बुद्ध को कहा जाता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको, तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित हुई थी? जो तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी, बौद्ध संगीति हुई थी, तो जितने भी बौद्ध धर्म की जो संगीतियाँ हुई थी उसमें से जो तीसरी संगीति थी तृतीय बौद्ध संगीति, वो कहाँ पे आयोजित हुई थी ये आपको बताना है। राजगृह दोस्तों ये बता दूं, ये अशोक के शासनकाल में स्थाप मतलब आयोजित हुई थी, अशोक के शासनकाल में। तो पर कहाँ पे हुई थी भाई? देखिए राजगृह, पाटलिपुत्र, वैशाली और उपरोक्त सभी। दोस्तों जो पाटलिपुत्र है, पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी ये तृतीय बौद्ध संगीति अशोक के शासनकाल में। तो यहाँ से राइट आंसर होता है आपका बी, एकदम राइट हो जाएगा। तृतीय बौद्ध संगीति है वो पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी। अब चलें अगले क्वेश्चन की ओर। तो कहा गया है शैव धर्म में किस देवता की पूजा की जाती है? आपको नाम से ही पता चल रहा होगा शैव धर्म है, शैव, शिव। शैव धर्म में किस देवता की पूजा की जाती है? तो ऑप्शन आपको दे रहा है भाई ब्रह्मा, शिव। बिल्कुल शैव धर्म के अंदर शिव की पूजा की जाती है। तो यहाँ से राइट आंसर हो गया बी। कृष्ण, हनुमान और ब्रह्मा दिए हुए आपको और भी ऑप्शन, लेकिन जो शैव धर्म है उसके अंदर शिव की पूजा की जाती थी मुख्यतः, इसलिए इसका ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा दोस्तों बी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहा गया है एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? एलोरा में जो कैलाश मंदिर स्थित है उनका निर्माण किसने कराया था, ये आपसे यहाँ से पूछा गया किसने निर्माण कराया था, कौन सा राजवंश था वो जिन्होंने निर्माण कराया था। आपको कहा गया राष्ट्रकूट, परमार, मराठा और चौहान। दोस्तों राष्ट्रकूट जो राजवंश थे उन्होंने एलोरा में जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर थे उनका निर्माण कराया था। तो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, कि राष्ट्रकूटों ने निर्माण कराया था। ठीक है, एलोरा में जो प्रसिद्ध कैलाश मंदिर है उनका निर्माण किसने कराया था? राष्ट्रकूटों ने। चलिए अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहा गया है गुप्त काल में वराह अवतार से कौन प्रसिद्ध थे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। वराह अवतार के नाम से गुप्त काल के अंदर किसको जाना जाता था? ठीक है, वराह। आपको ऑप्शन दिए गए कृष्ण, विष्णु, शिव और ब्रह्मा। दोस्तों देखिए इसका राइट आंसर कौन सा होगा आपको बताना है फटाफट से कि गुप्त काल के अंदर जो वराह अवतार है उनके नाम से किसे जानते थे? तो दोस्तों जो विष्णु जी थे उन विष्णु को वराह अवतार के नाम से जाना जाता था गुप्त काल के अंदर। तो यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, विष्णु जी। ठीक है, तो यहाँ से राइट आंसर दोस्तों हो गया ऑप्शन बी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो कहा गया इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे? जो इस्लाम धर्म है इसके संस्थापक कौन थे? दोस्तों संस्थापक वो होता है जो इसकी स्थापना करता है या फिर इसकी पीठ जमाता है, तो वो स्थापना या पीठ जमाता है वो होता है संस्थापक। ठीक है, जिसने इसकी शुरुआत की थी। ठीक है, तो यहाँ पे इस्लाम धर्म के संस्थापक पूछा है तो भाई देखिए मोहम्मद पैगंबर, मोहम्मद जिन्ना, हजरत मोहम्मद साहब और फिरोज खान। दोस्तों जो इस्लाम धर्म था इसके संस्थापक थे हजरत मोहम्मद साहब। तो यहाँ से ऑप्शन सी है वो राइट हो जाएगा, जिसने सी ऑप्शन बताया बिल्कुल सही है भाई। ठीक है, अब चलें अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में कहा गया ईसाई धर्म का सबसे पवित्र चिन्ह कौन सा है? जो ईसाई धर्म है इसका सबसे पवित्र चिन्ह कौन सा है? ये क्वेश्चन में एग्जाम है थोड़ा सा, मतलब क्वेश्चन में आपको याद रखने वाली बात है कि पवित्र चिन्ह है तो वो कौन सा है, चिन्ह संबंधी क्वेश्चन है। देखिए भाई ओम, क्रॉस, स्वास्तिक और इनमें से कोई नहीं। दोस्तों ये स्वास्तिक क्या होता है, आपने ये चीज़ देखी होगी, हिंदू धर्म के अंदर भी है, ठीक है। स्वास्तिक सबसे पहले इसकी खोज कहाँ हुई थी स्वास्तिक की, वो मेरे को आप बताना किस सभ्यता के अंदर हुई थी, कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कीजिएगा। और जो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा कि ईसाई धर्म का सबसे पवित्र चिन्ह है वो है क्रॉस, तो यहाँ से तो ऑप्शन सही होता है आपका बी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन के अंदर आपको क्या कहा गया, किस धर्म के अनुयायियों को अग्नि पूजक कहा जाता है? कौन से धर्म के जो अनुयायी हैं उनको अग्नि पूजक कहा गया है, इनकी वो अग्नि की पूजा करते हैं, अग्नि पूजक कहा गया है। ईसाई, पारसी, वैष्णव और शैव। दोस्तों जो ईसाई सॉरी जो अग्नि पूजक है ना, अग्नि पूजक है वो पारसी धर्म के लोगों को कहा जाता है। पारसी धर्म के जो अनुयायी होते हैं, पारसी धर्म के जो अनुयायियों को हमेशा अग्नि पूजक कहा गया है। ये पहले कहा जाता था और अभी भी कहा जाता है। पारसी धर्म के जो अनुयायी है उनको अग्नि पूजक कहा जाएगा। चलें अगर अगले क्वेश्चन की ओर तो कहा गया नंद वंश का अंतिम शासक कौन था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर आया हुआ है कि नंद वंश का जो अंतिम शासक है वो कौन था। दोस्तों महापद्मनंद, घनानंद, दोनों और कोई नहीं। महापद्मनंद दोस्तों इसके संस्थापक थे। क्या थे? नंद वंश के संस्थापक थे महापद्मनंद, और जो घनानंद थे वो नंद वंश के अंतिम शासक थे, ये आपको याद रखना है। ये जो इसके अंतिम शासक थे वो कौन थे? घनानंद। तो नंद वंश का अंतिम शासक कौन हो गया? घनानंद। चलें अगर अगले क्वेश्चन की ओर, तो अगला क्वेश्चन कहा गया सिकंदर के गुरु का नाम क्या था। जो सिकंदर थे इन सिकंदर के गुरु का नाम क्या था, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। सिकंदर के गुरु का नाम क्या था? देखिए भाई यहाँ पे थोड़ा सा क्या है, सिकंदर के गुरु का नाम बिल्कुल चाणक्य, अरिस्तु, रामानंद और गोपालचार्य। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप बताओगे, ये आपके लिए मैं छोड़ के जा रहा हूँ, ठीक है। ये आपका कमेंट वर्क रहेगा आज का। लाइव चैट में तो कमेंट करना ही करना है, लेकिन जो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पे आप कमेंट करोगे कि सिकंदर के गुरु का नाम क्या था। यहाँ से आपको पांचों ऑप्शन में और दे देता हूँ कि इनमें से कोई नहीं, ठीक है। अब ये मत करना कि मैं ये ऑप्शन दे रहा हूँ तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इनमें से कोई नहीं। नहीं भाई, आपको अपने विवेक से करना है। ये तो मैंने आपको उलझाने के लिए पांचों ऑप्शन दिया। सिकंदर के गुरु का नाम क्या था आपको बताना, आपको ऑप्शन दिए चाणक्य, अरस्तु, रामानंद और गोपाल कृष्ण, और इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलते हैं अगर अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहा गया है अमित्रघात। अमित्रघात के नाम से किसे जाना जाता था? जो अमित्रघात है वो किसका नाम था, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। अशोक, बिंदुसार, चंद्रगुप्त, अकबर। दोस्तों जो बिंदुसार थे, यहाँ से जो राइट आंसर आएगा वो बी आ जाएगा। जिसने बी बताया वो बहुत ही अच्छे। जो बिंदुसार था ना, बिंदु वाला भी इसे कहा जाता है चीनी ग्रंथों के अंदर, ठीक है। इनके शरीर पर बिंदियाँ थी, कुछ कुछ ऐसा घटना घटी कि इनको जो विष का था जो थोड़ा सा घूंट दे दिया गया था तो शरीर पर सभी बिंदु हो गए थे, तो इनका नाम बिंदुसार रखा गया और इसको अमित्र घात के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा बी, कि जो बिंदुसार है, बिंदुसार को अमित्र घात के नाम से भी जाना जाता है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहा गया कि अशोक द्वारा किस शिलालेख में धम्म की व्याख्या की गई है। अशोक ने अपने कौन से शिलालेख में, मुख्यतः इनके तेरह या चौदह चौदह शिलालेख माने जाते हैं मुख्यतः, तो उनमें से इसने कौन से शिलालेख के अंदर धम्म की व्याख्या की है, ठीक है। जो अशोक ने धम्म की व्याख्या की थी वो किस शिलालेख के अंदर की थी वो आपको बताना है। ग्यारहवें, बारहवें, पहले और तीसरे। दोस्तों जो धम्म की व्याख्या है ना, ये धम्म की व्याख्या है वो अशोक ने ग्यारहवें शिलालेख के अंदर की थी। तो यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए। जिस जिसने ए बताया है बहुत ही अच्छे, वेरी गुड। कमेंट बॉक्स में भले ही आपका नाम आया नहीं आया, लेकिन आपको पता है आपने आंसर सही बताया है, खुद से मोटिवेट रहिए, ठीक है। अशोक द्वारा किस शिलालेख में धमकी व्याख्या की गई? तो ग्यारहवें शिलालेख में धमकी व्याख्या की गई थी। यहाँ से राइट आंसर आ गया ए। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहा गया रानी का अभिलेख किस शिलालेख को कहा जाता है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रानी का अभिलेख है वो किस शिलालेख को कहा जाता है, रानी का अभिलेख, ठीक है। तो दोस्तों रानी का अभिलेख किस शिलालेख को कहा जाता है ये आप बताएंगे फटाफट से कमेंट बॉक्स के अंदर। हाथी गुम्फा अभिलेख, कौशाम्बी अभिलेख, मंदसौर अभिलेख और बिजोलिया अभिलेख। दोस्तों देखिए कौशाम्बी अभिलेख है, इस कौशाम्बी अभिलेख को कहा जाता है रानी का अभिलेख, जो आपको क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर यहाँ से कौन सा हो जाएगा? राइट आंसर हो गया बी, ठीक है। जो रानी का अभिलेख है वो कौशाम्बी अभिलेख को कहा जाता है, तो यहाँ से बी है वो आपका एकदम राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं अगर अगले क्वेश्चन की ओर, तो अगले क्वेश्चन में कहते हैं अशोक के शासनकाल में किस भूमि को सीता भूमि कहा जाता था? दोस्तों भूमि के भी अलग अलग नाम थे, उसमें से एक भूमि को हम सीता भूमि के नाम से कहते थे। हम तो नहीं कहते थे, बल्कि जो अशोक के शासनकाल में कहा जाता था कि सीता भूमि है ये, वो सीता भूमि है वो किस भूमि को कहा जाता था, ठीक है। आपको प्रॉपर ऑप्शन दिए गए, जो एकदम राइट आंसर है सौ प्रतिशत उसको आपको सेलेक्ट करना है। तो देखिए भाई सीता भूमि किस भूमि को कहा जाता था, आपको ऑप्शन क्या दे रखा है, राजा की भूमि, किसानों की भूमि, सरकारी भूमि और इनमें से कोई नहीं। दोस्तों जो सरकारी भूमि होती थी ना, उस सरकारी भूमि को सीता भूमि कहा जाता था अशोक के शासनकाल में। महान सम्राट अशोक भी कहा जाता है इन्हें, ठीक है। तो जो सीता भूमि थी वो सरकारी भूमि को कहते थे सीता भूमि। तो अशोक के शासनकाल में सीता भूमि है वो सरकारी भूमि को कहा जाता था। यहाँ से आपका जो ऑप्शन सी है वो सी एकदम राइट हो जाएगा। अब चलें क्वेश्चन उन्नीस की तरफ, तो कहा गया चेंदी राजवंश का प्रतापी राजा या प्रतापी शासक कौन था? जो चेंदी राजवंश हुआ है इसका प्रतापी राजा या शासक कौन था, ये आपसे पूछा गया है। आपको ऑप्शन दे रहा है अशोक, चाणक्य, खारवेल और सुशर्मा। दोस्तों जो खारवेल है ये यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा सी, जिस इसने बताया है वो बहुत ही अच्छी बात है भाई, ठीक है। जो खारवेल है, खारवेल को चेंदी राजवंश का प्रतापी शासक माना गया है, प्रतापी राजा माना गया है, तो यहाँ से राइट आंसर आ गया सी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कहा गया, भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है भाई? फटाफट से इसका आंसर देंगे। मैं आपके कमेंट्स का इंतजार कर रहा हूं, हमारे जो मॉडरेटर है उनके द्वारा आपके कमेंट्स पर नज़र रखी जा रही है कौन सही आंसर बताता है। तो भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? नेपोलियन, अब्दुल कलाम, नागार्जुन और आर्यभट्ट। दोस्तों एक तो आइंस्टीन भी है और एक दूसरा भी आपको और भी मिलने वाला है, दोनों में उपमा में आपको याद होना चाहिए कि भारत का आइंस्टीन पूछे तो आप कहोगे नागार्जुन को कहा जाता है। किसको कहा जाएगा? नागार्जुन को। तो यहाँ से तो राइट ऑप्शन हो गया सी। मैं पूछूं भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, ये क्वेश्चन आगे हम लेंगे, चलो छोड़ो, ठीक है। देखिए यहाँ से आपको पूछा था भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है, तो आंसर सी सही हो जाएगा कि भारत का आइंस्टीन है वह नागार्जुन को कहा जाता है। अब चलते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, गुप्त वंश का संस्थापक है। गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे? आपको फटाफट से आंसर देना है तीन सेकंड के अंदर, ज़्यादा टाइम नहीं लेना है।
इक्कीस करके ए सही है तो ए लिख दो, इक्कीस करके बी सही है तो बी लिख दो। क्वेश्चन जरूर लिखिए ताकि पता चल सके। हो सकता है आपके कमेंट्स बाद में प्राप्त हो और आप वो पिछले वाले का बता रहे हो और हमें लगे कि इस वाले का बता रहे हो, तो हो सकता है वहाँ आपकी इमेज थोड़ी सी बिगड़ा जाए, यानी कि थोड़ा सा आपका कॉन्फिडेंस गिर जाए। तो देखिए भाई, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? आप सबके कमेंट्स आए, सभी ने बिल्कुल सही बताया है श्रीगुप्त। यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा श्रीगुप्त। बी है वो एकदम राइट आंसर है, बी वाले बहुत ही अच्छे। ठीक है, गुप्त वंश का संस्थापक है, आपको ऑप्शन दिए थे चंद्रगुप्त, श्रीगुप्त, स्कंदगुप्त और कुमारगुप्त। दोस्तों जो श्रीगुप्त है, श्रीगुप्त ने की थी गुप्त वंश की स्थापना, गुप्त वंश के संस्थापक है वो इन्हें माना जाता है। ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? दोस्तों अभी हमने पढ़ा था कि भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है, अभी हम पढ़ रहे हैं भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है। ठीक है, तो भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है भाई बताइए फटाफट से। ऑप्शन दे रहा आपको स्कंदगुप्त, चाणक्य, समुद्रगुप्त और अशोक। दोस्तों समुद्रगुप्त है, इनको भारत का नेपोलियन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का नेपोलियन। बात करें अभी आइंस्टीन किसे कहा गया था भाई, अभी हमने क्वेश्चन में पढ़ा किसको याद रहा, भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता था? तो दोस्तों वो थे नागार्जुन। ठीक है, दोनों क्लियर आपके यहाँ से हो गए, कोई कंफ्यूजन नहीं होना। अगर नेपोलियन की बात करें तो तो हो जाएगा भाई उल्टा है, नेपोलियन का नागार्जुन मत करना, न नेपोलियन से न नागार्जुन नहीं मिलेगा। ठीक है, एंटी क्रॉस है। ठीक है, भारत का नेपोलियन पूछे तो याद रखना है समुद्रगुप्त को, और भारत का आइंस्टीन पूछे तो याद रखना है नागार्जुन को। चलें अगर अगले क्वेश्चन की ओर, तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। जो नालंदा विश्वविद्यालय था प्राचीन काल के अंदर बहुत ही प्रसिद्ध था, तो इस विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी, स्थापना किसने की थी यह आपसे पूछा गया। तो भाई देखिए चाणक्य, कुमारगुप्त, श्रीगुप्त, अशोक। ठीक है दोस्तों देखिए, अशोक जब शासनकाल में राजा बने थे तो उससे पहले ये इसके गवर्नर थे, राजा बनने से पहले गवर्नर थे नालंदा विश्वविद्यालय के, तो भाई इसकी स्थापना इन्होंने की नहीं, श्रीगुप्त ने की नहीं, चाणक्य ने की नहीं, कुमारगुप्त थे उन्होंने की थी नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना। तो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, जिस देश ने बी राइट आंसर दिया बहुत ही अच्छे। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना है वो कुमारगुप्त ने की थी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कहा गया, अप्रहत भूमि होती है। जो अप्रहत भूमि होती है वो क्या होती है, अप्रहत भूमि किस भूमि को कहा जाता है? दोस्तों चरने योग्य भूमि आप सबको पता है, जो चरने योग्य भूमि होती है उसको कहेंगे हम चारागाह। ये तो बेसिक सी बात है, तो आप इसे अप्रहत भूमि कैसे कहोगे? जोतने योग्य भूमि कृषि योग्य भूमि होती है भाई, जंगली भूमि और वास करने योग्य भूमि। देखिए जंगली भूमि है ना, इसको कहेंगे अपहृत भूमि। तो अपहृत भूमि किसे कहा जाएगा? जंगली भूमि को। तो यहाँ से ऑप्शन सी है वो एकदम राइट हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन कह रहा है सूर्य सिद्धांत ग्रंथ किसने लिखा है? एक ग्रंथ है जिसका नाम है सूर्य सिद्धांत ग्रंथ। सूर्य सिद्धांत ग्रंथ है वो लिखा किसने है ये आपसे पूछा गया। विष्णुगुप्त, नेपोलियन, वाल्मीकि और आर्यभट्ट। फटाफट से इसका आप आंसर देंगे। और एक आपको हिंट भी दे देता हूँ कि एक तो सूर्य सिद्धांत ग्रुप ग्रंथ और दूसरा है आर्यभट्टियम ग्रंथ। आर्यभट्टियम ग्रंथ, ये दो ग्रंथ है वो एक ही आदमी द्वारा लिखे गए हैं। एक तो सूर्य सिद्धांत है और एक आर्यभट्टियम है। तो ये किसने लिखे हैं? तो आर्यभट्ट ने लिखे हैं। सूर्य सिद्धांत और आर्यभट्टियम ग्रुप है ग्रंथ है वो आर्यभट्ट द्वारा लिखे गए। तो यहाँ से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी आंसर, आर्यभट्ट। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन क्या कहा गया?
अगला क्वेश्चन है, सूर्य सिद्धांत ग्रंथ किसने लिखा है? आपको ऑप्शन दे रखे हैं विष्णुगुप्त, नेपोलियन, वाल्मीकि और आर्यभट्ट। दोस्तों देखिए, एक चीज आपको यहाँ पे बता दूं, एक और ग्रंथ है आर्यभट्टियम, वो भी इन दोनों एक आदमी द्वारा लिखे गए हैं दोनों ग्रंथ, ठीक है। एक का नाम है सूर्य सिद्धांत, दूसरे का नाम है आर्यभट्टियम। तो अब तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि किसने लिखा है, आर्यभट्ट ने। यहाँ से ऑप्शन डी है वो आपका एकदम राइट हो जाएगा कि सूर्य सिद्धांत वो आर्यभट्टियम ग्रुप है, ग्रंथ है, वो आर्यभट्ट ने लिखा है। अब चलें अगर अगले क्वेश्चन की ओर, तो आ गया पल्लव वंश का संस्थापक है। जो पल्लव वंश थे उनके संस्थापक कौन थे, ये आपसे पूछा गया है। सिंह विष्णु, राम पल्लव, घनानंद, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आपको आंसर है वो एकदम राइट बताना है, जो राइट कौन सा है, ए है, ठीक है। जो सिंह विष्णु है, सिंह विष्णु को पल्लव वंश का संस्थापक माना गया है, ये पल्लव वंश के संस्थापक थे, तो यहाँ से ऑप्शन ए आपका राइट हो गया। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, तो कहा गया है भाई राष्ट्रकूट राजवंश का संस्थापक कौन था? जो राष्ट्रकूट राजवंश थे उनके संस्थापक कौन थे, ठीक है। हम आज राजवंश पढ़ रहे हैं, राजवंश से संबंधित हमने जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उनको हमने इसके अंदर शामिल किया था, उसकी हमने एक quiz खेली है ताकि quiz से आपको भी अच्छा लगे और हमें भी अच्छा लगे कि आप कितने आंसर सही बताते हो, ठीक है दोस्तों। तो भाई देखिए राष्ट्रकूट राजवंश का संस्थापक कौन था? कृष्ण प्रथम, ध्रुव, दंतिदुर्ग और उपरोक्त सभी। भाई देखिए यहाँ से आपको अगर संस्थापक की बात करें ना राष्ट्रकूट का, तो हो जाएगा दंतिदुर्ग। जो दंतिदुर्ग थे उन्हें राष्ट्रकूट राजवंश का संस्थापक माना गया है, तो यहाँ से ऑप्शन सी है वो आपका एकदम राइट आ जाएगा। जिस जिसने ऑप्शन सी आंसर दिया है बहुत ही अच्छे। अब चलें अगर अगले क्वेश्चन की ओर, तो कहा गया मंदिरों का शहर किस शहर को कहा जाता है? चार दिन पहले की बात है, ये पोस्ट मैं आपको तीन या चार बार बता चुका हूँ, ये क्वेश्चन मैं तीन या चार बार बता चुका हूँ। हाँ जरूरी है कि किसी क्लास में नहीं बताया है, बट और भी माध्यम से मैं आपको बता चुका हूँ। और माध्यम क्या है भाई, हमारा एक इंस्टाग्राम चैनल है जिसपे हम, जैसे अब ये आया मंदिरों का शहर कौन सा है, तो हमने इस शहर का जो ऐहोल है इसका, तो ऐहोल का हमने फोटो खींचा है, उनके मंदिरों का फोटो खींचा, फिर लिख दिया मंदिरों का शहर, नीचे लिख दिया ऐहोल, यानी कि ऐसी पोस्ट वहाँ पर होती है। तो आप आशा करता हूँ वहाँ से जुड़े हुए होंगे, तो आपने ये क्वेश्चन जरूर देखा होगा कि मंदिरों का शहर है वो ऐहोल को कहा जाता है। तो यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा आपका बी हो जाएगा, बी यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिस जिसने बी बताया है बहुत ही अच्छे, बहुत ही राइट है, ठीक है। मंदिरों का शहर है वो ऐहोल को कहा जाता है। चलें अगर अगले क्वेश्चन की ओर, तो आपको कहा गया विष्णुवर्धन का संबंध किस वंश से है? जो विष्णुवर्धन है उनका संबंध किस वंश से है, ये आपसे पूछा गया। चोल वंश, चालुक्य वंश, यादव वंश और ब्राह्मण वंश। दोस्तों देखिए फटाफट से आपको आंसर बताना है, आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाता है। विष्णुवर्धन का संबंध है वो किस वंश से है? एक विष्णुवर्धन जी थे, उनका संबंध किस वंश से है ये आपसे पूछा गया है। मेरे हिसाब से आपका टाइम समाप्त होता है भाई, पाँच सेकंड हो चुके हैं। विष्णुवर्धन का संबंध किस राजवंश से है, एक बार फिर से इनका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो चालुक्य हो जाएगा। जिस, जिसने बी आंसर दिया है वो एकदम राइट आंसर है कि जो विष्णुवर्धन है उनका संबंध है वो चालुक्य राजवंश से है, तो आपका यहाँ से बी ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। अब चलते हैं अगर अगले क्वेश्चन की ओर, तो कहा गया सिसोदिया राजवंश ने कहाँ शासन किया था? एक राजवंश हुआ है सिसोदिया राजवंश, बहुत ही ताकतवर राजवंश मान सकते हैं हम इसको, क्योंकि इन्होंने अपने स्वाभिमान के लिए जंगलों में रहना स्वीकार किया था, ठीक है। लेकिन वो स्वाभिमान अमर रहे उसके लिए यहाँ के एक प्रतापी राजा हुए थे इस राजवंश के, महाराणा प्रताप, ठीक है भाई। तो अब आपको पता चल ही गया होगा कि महाराणा प्रताप इस वंश के प्रतापी राजा थे, सबसे ताकतवर राजा थे, ठीक है। अकबर के सामने कभी अपनी नाक नहीं झुकाई। वो अकबर जिससे पूरा हिंदुस्तान पर कब्जा था, लेकिन भाई पूरे हिंदुस्तान पर नहीं था। मेवाड़ एक ऐसी रियासत थी जिसको अकबर नहीं जीत पाया था। हाँ, किताबों में आपको कुछ लेखकों के अनुसार कुछ भी मिल सकता है, लेकिन अगर वास्तविकता देखी जाए तो महाराणा प्रताप ने अकबर से बहुत संघर्ष किया था और महाराणा प्रताप वो सिसोदिया राजवंश से थे। और आपसे पूछा गया कि सिसोदिया राजवंश ने कहाँ शासन किया। बात करें अगर क्वेश्चन की तो यहाँ से देखिए मारवाड़, मेवाड़, कश्मीर और पंजाब। दोस्तों जो मेवाड़ है, मेवाड़ पर शासन किया था इन ऑप्शनों में से सिसोदिया राजवंश ने, तो यहाँ से आपका राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी, ठीक है, मेवाड़। दोस्तों ये तीस क्वेश्चनों की एक quiz थी, आपके इसमें से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट बॉक्स के अंदर आप कमेंट करके जाएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही हम ज़्यादा क्वेश्चन करें, सौ क्वेश्चन लें एक quiz के अंदर, ठीक है, पचास लें, तो दोस्तों इसके लिए आप कमेंट कर सकते हो। जितना आपकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी उसमें हमारे क्वेश्चन बढ़ेंगे, ठीक है। अगर आज कल से आज की परफॉर्मेंस और भी घटिया रही है तो क्वेश्चन और भी भाई घटने वाले हैं। ये तो अब आप पर निर्भर करता है कि आप क्लास को कैसा चाहते हैं। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम, मिलेंगे अगली क्लास।